यह नहीं के लेंस है, इस पॉइंट इस प्रेंट इस प्रेंट आप यहां पर यह उन्फ बटन दिया गया है वालकम तो माई यूटूब चैनल, आज यहां आज मैं आपने लिखने हैं हूं वाइफाइ पावर बेंक कामरा तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसके अन्बॉक्सिंग करके दिखाते हूं कि यह वाइफाइ पावर बेंक क्यामरा हमारा किस तरीके का होता है और कैसा दिखता है और साथ में इसके क्या क्या दिया जाता है बॉक्स में यह देखिए यह है हमारा Wi-Fi power bank camera बहुत ही अच्छी इसकी clarity होती है बिल्कुल full HD clarity और यहाँ पर आप देख सकते हैं camera का lens है this point is our camera lens और यहाँ पर यह on-off button दिया गया है और यहाँ पर यह memory card का slot दिया गया है यहाँ पर 32Gb तक यह memory card supportable होता है आप यहां पे इसमें memory card डालेंगे recording के लिए और वैसे आप live इसको कभी भी देख सकते हैं यह देखिए यह इसकी screen नहीं है यहां से it HOW to mobile और चार्ज करने करने लिए जाते हैं हीए टू Late USB भी टी कह आइ टो अविसको किस तरीके से हमें Use करना है यह भी मैं आपको दिखाती यह देखिए, यह इसकी डेटा केबल है, इस तरीके से इसको चार्ज करना है, मैं आपको दिखाती हूं इसे यह आपको data cable लगा के और यह USB part आप किसी में भी लगा सकते हैं अपने adapter में या फिर laptop में किसी में भी लगा के आप इसको चार्ज कर सकते हैं अभी हमने यह चार्ज कर रहा है इसलिए मैं यह हटा रही हूँ और यह साथ में देखिए दो strips दी जाती हैं यह cover करने के लिए कि आपको camera बिल्कुल भी visible ना हो एक इस side और एक इस side यह दोनों strip हैं दोनों side के लिए strip दी गई है चीक है तो यह दो strip होती है और यह user manual दिया जाता है आप देख सकते हैं Lookam Pro application mention भी है इस पे Lookam Pro application पे यह camera चलता है आप यह application play store से install करेंगे इसको live देखने के लिए तो चलिए अब इसको use करके दिखाती हूँ मैं आपको कि किस तरीके से इसको use करना है और यहाँ पर मैं आपको reset point भी दिखा देती हूँ यह देखिए button on off के साथ में यहाँ पर reset point है यह black color का चोटा सा आपका बटन दिया गया है यह reset के लिए दिया गया है आपको कोई भी problem create होती है तो आपको यहाँ पर इससे reset करना है तो आपको camera reset हो जाएगा अब इसको हम on करेंगे सबसे पहले यह power का button हम इसको long press करेंगे जैसे हम long press करेंगे तो आप देखेंगे यह इसमें light जल जाएगी यह देखिए red और blue से color की mix color की light आपके यह जल रही है इसमें blue और pinkish type जो light है यह अब हमारा power bank on हो गया यह देखिए यह light आ रही है ना blue color की अब blue color की light आ रही है हमारी पहले starting में mix color की आती है फिर बाद में यह blue color की हो जाती है तो अब इसको हमें कैसे चलाना है मैं आपको वो दिखाती हूँ हमारे mobile में सबसे पहले तो आपको क्या करना है mobile में आपको wifi अपना on करना है और इस तरीके से आपको प्रेस करके रखना है जहाँ पर बहुत सारे wifi के names शो करते है वहाँ पर इसका serial number आएगा TUT से यह देखिए TUT इस serial number को हम select कर लेंगे और उसके बाद यह connecting हो रहा है अभी देखिए इसके बाद यह connected हो गया लिखा हुआ मतलब हमारा camera मारे mobile से अब connect हो चुका है अब हम चलेंगे application look cam pro यह जो center में है green color का logo इस तरीके की application आपको play store से install करनी है मेरे phone में यह already installed है तो अब इसके बाद कैसे use करना है यह plus के निशान पर जाएंगे add online camera search network search network करने के बाद यह आपकी ID शो हो जाएगी इसमें search network करने के बाद यह इस पर आप press करेंगे ID पर touch करेंगे फिर share कर देंगे आप देखेंगे कि share करने के बाद आपका जो camera है यह यहाँ पर अभी online show हो जाएगा इस तरीके से आप तोड़ा सा refreshing करेंगे refreshing करने के बाद device आपको online visible हो जाएगा यह देखेंगे यहाँ पर green color का यहाँ पर mention होता है online और यह video play का symbol है आपको बस इस पर touch करने है और जैसी आप video play के symbol पर touch करेंगे तो आप देखेंगे hello यह इसका जो music का है साउंड वाले पर touch करेंगे तो music on हो जाएगा hello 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 123 यह देखिए यह हमारा camera है hello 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 आप देख सकते हैं यह live चल रहा है अभी camera hello hello यह camera अभी live चल रहा है बहुत ही अच्छी सी clarity है यह देखिए यह हमारा wifi power bank live चल रहा है अब इसके बाद इसको wifi से कैसे connect करते हैं हम वो देखते हैं अब यहां पर यह सारे features mention है यह आप खुदी यहां से इंफ्रामेड on है इसको आप off कर सकते हैं और यहां से यह मैं भी sound बंद करेंगा नहीं तो यह echo करेगा अब यहां पर देखिए record लिखा है हमारी save हो जाएगी हमारे mobile में अब हम चलते हैं यहां more पे और यहां से सबसे पहले हम settings में चलके इसको wifi से कैसे connect करते हैं वो देखते हैं आप जाने के बाद आप सारे feature देख सकते हैं SD card settings, SD card पे settings पे जाएंगे तो SD card के settings दिखेगी आपको हम यहां से अब चल रहे हैं wifi setting, सबसे पहले इसको wifi से कैसे connect करना है हमारे wifi का नाम शो कर रहा है हम उसमें touch करेंगे उसके बाद अपने wifi का हम password डालेंगे wifi का password में डाल रही हूँ password डालने के बाद हमें इसको next कर देना है जैसी हम next करेंगे तो आप देखेंगे यहां पर कुछी seconds चलने स्टार्ट होगा है दूर असा time लगता है wifi से connect होने में तब तक आप जाएए और मेरे चैनल को subscribe कीजिए और videos को like कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share भी कीजिए जब तक हमारा power bank की अभी यहां पर wifi से connect हो रहा है wifi से connect होने के बाद हम लोग कहीं से भी live देख सकते हैं क्यामरे को क्योंकि wifi से क्यामरी क्या है इसके orders देने हैं और मैंने अपने contact number description में add कर दिया है इसको buy करने के लिए आप contact करेंगे 8799762688 और 990484421 मेरे चैनल को like, share and subscribe करना मद भूलना thank you friends have a nice day